वेल्कम फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका अपना पीबी आरे श्टडी आज की इस वीडियो में आज की इस कलास में हम लोग बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि आखिर क्या कारण था और क्यूं हमारे भारतिय विंग कॉमांडर अभिनंदन को पकिस्तान ने इतनी जल्दी रिहा कर दिया आप सबी जानते हैं कि वह तो बिना किनी कारणों के भी भारत पर गोली बारी और हमले करवाता रहता है तो आखिर क्या कारण था कि पाक आर्मी ने अभिनंदन को पाने के बाद भी छोड़ दिया और इतनी जल्दी देखिए आपको हम जानकारी की उद्देश से इस वीडियो को बना रहे हैं तो पूरा देखिएगा जैसे कि आपका घर चलाने के लिए घर में दादा दादी होते हैं या फिर ममी बापा लोग होते हैं उसी तरह से एक देश को चलाने के लिए अरेश्टर पती होते हैं जैसे आपने पड़ता है जैसे आप एक परकार से समाज में रहते हैं इसको ऐसे समझेगा अगर आप कोई समाज से हट कर कारे करते हैं जो कि समाज में माने ना हो तो समाज के लोग आपको छोड़ देते हैं या फिर आपको सजा देते हैं ऐसा होता है उदारन के लिए आप इसे ऐसा देख सकते हैं भारतिय समाज और संस्कृति में कुछ नियम कानून है जैसे कि आप किसी को गाली नहीं दे सकते हैं किसी को बूरे सब्दों नहीं बोल सकते हैं और भारतिये सम्मेधान की बात तो नहीं, भारतिये समाज की बात करें तो ये भी है कि अपने समानी कौश्ट के लोगों में साधी और विवा का परवंदन होता है यह नहीं तो ऐसे हट के कुछ करने पे काफी पापर बिलने पढ़ते हैं तो उसी तरह का कुछ मतलब की एक समझाओता हुआ है जिसे जेनेवा कन्वेंसेशन के नाम से जाना जाता है और उसमें ये प्राधान किया गया है कि अगर यूद में कोई भी घटना होती है तो उसमें इस बात को ध्यान रखा जाना चाहिए कि इंसानियत और मानोता को सरमसा ना होना पड़े इससे आप देख सकते हैं जेनेवा कन्वेंसेशन का नाम दिया गया इसका मुखुदेस या रखा गया था कि यूद में इतनी कुरूरता ना बरती जाए कि इंसानियत और मानो अधिकार को सरमसार होना पड़े मतलब कि आप यूद कर रहे हैं तो आप निय कि किस तरह से यूद करना है जैसे साम ढलते ही यूद बंद हो जाता है और आपने देखा ओगा ना ऐसा माह भारत में होता था फिर अगले दिन शुरू होता था तो वैसे जो देश के बीच में यूद होता है इनका भी नियम होता है आई हम आपको दिखाते हैं ज्यादा ब कन्वेंशन सम्मेलन 22 अगस्त 1864 को हुआ था इसमें चार प्रमुक संधिवा तीन प्रोटोकाल कवल ले किया गया इसमें यूद के दोरन घायल वह बिमार सैनिकों को सुरच्छा परदान करना था मतलब जो सैनिक गायल है या बिमार है उन्हें आपको सुरच्छा देना है उनकी दवा करवाना है चाहे वो आपके दुस्मन देश के ही क्यों नहूं ये इस समझावता में खा गया है अगर कोई देश असार नहीं करता है तो उसके बिर्दू भी कारवाई होती है इसके अलामा इसमें चिकित्सा कर्मियों धार्मिक लोगों वा चिकित्सा परिवान की सुरच्छा की भी विवस्ता की गई ये कौन करेगा अगर किसी दूसरे देश के आप हैं फिर भी अगर आप मतलब दुस्मन देश के ही है लेकिन फिर भी आपके दुस्मन देश ही से जुड़े परादानों को सामिल किया गया इसमें समुद्र में गायल, बिमार और जल्पोत वाले सेन कर्मियों की रक्षा और उनके अधिकारों की बात की गई तीफरा चरण में जो हुआ 1929 का जिनेवा कंवेंसेशन इसमें क्या हुआ देहन दीजिएगा इसमें युद्र के कैदियों दोरा युद्र बंदियों पर लागू हुआ है जिनें पिरजिनर आफवार कहा गया है इस कर्मियन सेशन में कैद की इस्तिती और उनके अस्तान की सठीक रूप से परवासित किया गया है इसमें युद्र बंदियों के स्रम बित्तिय संसादनों का जिक्र और राहत और नयाई कारवई के सम्बंध में ब्यवस्ता की गई है आगे दिखिएगा इसमें बंदियों को बीना देरी के रिहा करने का भी प्रावधान किया गया है 14.1949 का जिनेवा कनवन से सन इसमें यूद वाले छेतर के साथ साथ वहां के नागरिकों का सनरचन का भी प्रावधान किया गया है यूद आपके देश देश में हो रही है लेकिन वहां जो लोकल लोग हैं उनको नुक्सान ना हो ऐसा भी इसमें कुछ प्रावधान किया गया है इसमें यूद के आसपास के छेत्रों के नागरिकों के अधिकारों के सनचन का विप्रावधान किया गया है ताकि किसी भी नागरिक के अधिकारों का उलंगा ना किया जा सके चौथा जेनेवा कंवंसेशन के नियम वा कानून 21 अक्टूबर 1950 को लागो किया गए वर्तमान में जेनेवा कंवंसेशन को मानने वाले देशों किसंगे 194 नवे हैं जेनेवा से जुड़े कुछ पर मुक्तत हैं जेनेवा समझाओते में दिये गया नुच्छ तीन के मुताबिक युद के दोरान गायल होने वाले युदबंदी का अच्छे तरीके से उपचार होना चाहिए युदबंदियों यानि की पी ओ डवलू के साथ वरवरता फूर्न व्यवाद नहीं होना चाहिए उनके साथ किसी भी तरह खवेदवाव नहीं होना चाहिए साथ हिसानिकों की कानूनी सुविधा का भी पराधान किया गया मतलब मोहिया कराई जाएगी इसमें साफ तोर पर यह बताया गया है कि युदबंदियों के क्या अधिकार है साथ ही समझोते में युदचेद्र में गाहलों की उचित देखरेग और आम लोगों की सुरच्चा की भी बात की गई है इस संदी के ताहत गाहल साइनिक की उचित देखरेग की जाती है इस संदी के ताहत उन्हें खाना पीना और जरूरत की सभी चीज़े दी जाती है और इस संदी के मताबिक किसी भी युदबंदी के साथ अमान भी बरताव नहीं किया जा सकता इस संदी का सायनिक जैसे ही पकड़ा जाता है उस पर ये संदी लागू होती है जाए फिर वाहिस्तरी हो या पुरूस हो इस संदी के मताबिक युदबंदी को डड़ाया धंकाया नहीं जा सकता युदबंदी की जाती धर्म जन्म आदी के बारे में नहीं पूछा जाता ठीक ना समझ गए ये था जिन् Michigan समझाता है कन्वन सेशन जिसके तहाती ये सबते हुआ था और इन्ही समझातां और बात्चीत को लेते हुए इन्ही के यही सब कारण था कि आपके विंग कमंडर हमारे विंग कमंडर और इंडिया के वीर सफुद55 반 अंडर मभारती के लाल को पाकिस्तान ने 60 घंटे के अंदर रिया किया तो कैसी लगी आपको ये जनकारी आपने बिचारों को जरूर कमेंट करिएगा अगर कोई आप से गलती हुई तो माफ करिएगा अगर आप सभी के मन में कोई सुझाओ ये सिकाय थे तो आपने संकोच उसे कमेंट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आज की इस क्लास में बस इतना ही फिर से मिलेंगे अगली वीडियो अगली जनकारी के साथ तब तक के लिए आपका अपना PBR स्टूडी देखते रहें थेंक्यू